हेलो गईज़ आप सभी का दुबारा से नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है गोर्मेंट जोपस की वीडियो चैंपर भाई और बैनो आप सभी के लिए एक दमन्य अपडेट हम लेकर आज को आपको बताने वाले हैं आप सभी बार बार मैसिज कर रहे हैं कोमेंट कर रहे हैं सर हरियाना कोसल लोजगा निकम के अंदर CM साब ने भी ओडर दे दिया गया है कि 7000 बच्चों के जो मैसिज भेजे गए थे उन बच्चों की जोईनिंग नहीं हो पा रही है और क्या आज भी ओफ़लेटर नहीं निकालेंगे CM साब आज नए बच्चों को जो नए ओफ़लेटर देने वाले हैं ये भी आपको इस वीडियो में जानकारी मिल जाएगी आज ओफ़लेटर आएंगे या नहीं आएंगे 40, 50, 55, 60, 65 जो भी आपका स्कोर का जुड़ पा रहा है इसके हादार पर क्या आपको हरियाना कोसल रोजगार ने कम में रोजगार मिलेगा या नहीं मिलेगा तो आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा तो गवर्मेंट जोप्स के यूट चंग को सस्काइब करके रखे और टेलीग्राम ग्रूप का लिंक वीडियो के डिस्काप्शन में डाल रखा है जाहिए वहाँ से टेलीग्राम ग्रूप जोइन कर लीजिए आने वाले जो भी लेटेस्ट अपडेट होंगे जो भी नोटिफिकेशन होते हैं जो भी ओफ़लाइटर आते हैं कंटिन्यू आपको सबसे पहले हर एक जानकारी मिल जाती है साथ में अगर मेरे भाई और भाई नो कोई डाउट होता है कुछ भी चीज़े आपको पूछनी हो कभी भी आप कॉमेंट करके पूछिए कभी भी आप टेलीग्राम पर मैसेज करके पूछिए क्योंकि telegram group जो होते हैं आप सभी की help करने के लिए बनाए जाते हैं ज्यादा से ज्यादा संख्या में सभी telegram group join करें आने वाले बर्तियों के latest update मिलेंगे latest जानकारी मिलेंगे CM साब ने जो अभी 7000 बच्चों के offer letter बाटे थे उन बच्चों की joining होनी हो पा रही है काफी बच्चों को अचने आ रही है कि वहाँ पर वो जो बर्तियों के लिए selected हुए है कहीं पर तो पोस्टे खाली नहीं है कहीं पर उनको जो बहाँ बेजा गया है वहाँ पर जो पोस्टे हैं जो जिस पोस्टे के लिए select हुए है वो पोश्ट ही नहीं है वहां पर जो मेरे भाई गुरु बैनों को काफी दिक्कते आ रही हैं साथ अजार बच्चों की जो ओफलेटर थे यह 31 तारीक तक जोइनिंग था 31 तारीक के बाद में इनकी जोइनिंग नहीं हो पार गी यह भी काफी दिक्कते आ रही है तो सभी भाई उर्बैनों को हरियाडा कोसल रोजगानिगम के जो हैड ओफीस है पंचकुला के अंदर वहाँ पर सभी बच्चे पहुंचे थे जिनको भी ओफलेटर के कारण दिखते आ रहे थी जोईनिंग करने में तो मेरे काफी भाई वहाँ पर गए है उन्होंने अपना अच्छा सारलक्सन इमला है तो वहाँ पर जाने के बाद सॉलुशन आपको कुछ ना कुछ तो होता है जहां पर आप जाएंगे तो भी तो आपका सॉलुशन होगा वहाँ पर वो बच्चे पहुंचे तो उनको निकाले हैं तो उनका यह कहना है कि साथ जार बच्चों का जोइनिंग पूरा तरीके से पूरा कंफरम है उनकी जोइनिंग हो जाएगे और अगर कोई मेरे भाई गुरुबैन किसी भी कारण वर्स से रह रहा है कोई दिकते आ रही हैं अभी भी उसकी जोइनिंग नहीं पा हैं किसी भी पोस्ट के आजशी हम साब है जारी नहीं करने वाले हैं चालीस बचास बच्पन साथ पैसर जो भी आपका स्कूर का जुड़ पा रहे हैं आपने कौन-कौनची पोस्टों के लिए अपलाई कर रहा हैं एक पर जाते जाते सबी कोमेंट जू करना कि आपने कहां काम पर पोस्टे अपलाई कर रहा हैं कौन-कौनची जिले के अपलाई कर रहा हैं यह चीज़ आप जरूर लेकर हैं आप कहां के रहने वाले हैं और आपने कौनची जिले के फोरम बर रहे हैं आपके स्कूर में अगर सतर बिचेतर नेमर होगा तो यह आप दूसरे जिले का अंदर जो आपका होम टाउन है अगर आप महंद्रकट जिले से मिलों करते हैं तो महंद्रकट के ही फोरंग बरी है 40-50-55 नमबर वाले अगर आपके 40-50-55 ही स्कोर जुड़ पा रहे हैं और आप जाके जीन्द का फोरंग बरते हैं तो वहाँ पर आपका नेगेटिव पाइंट है वहाँ पर आपका उफलेटर नहीं आएगा खिसी भी कीमत बाई जो भी जानकारी दे रहा हूं आपको रियल जानकारी बता रहा हूं बाई और बैनो इसमें बुरा मानने की चीज़े नहीं है क्योंकि आपका स्कोर कार्ड भी देखना पड़ता है हूं टाउन के अंदर भी आपको उसके नंबर मिल जाते हैं दूसरी जगह जाएंगे तो आपको दूसरी जगह की नंबर नहीं मिलते हैं अपने जिले का फोरम बरेंगे तो उसके एक्स्रा नमर दिये जाते हैं तो वह एक्स्रा नमर वहाँ पर नहीं मिलेंगे वैसे भी आपका स्कोर कम होगा दूसरी जिले से तो वहाँ पर सलक्षन होने की चांजिस आपकी बहुत ही कम रह जाते हैं तो अपने जिले का जितना ज अच्छा लगा बुरा लगा कैसा भी लगा जाते जाते प्यारा प्यारा कमेंट जूरू करेंगे हम उसका रीप्लाइच जरू करेंगे तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में ठेंक्यू जाहिं जैवार्थ